मुंबई की सड़कें लंबे ट्रैफिक के कारण काफी भरी रहती है। कुछ रास्तों में लोगों को हर दिन लंबे जाम से गुजरना पड़ता है। उन्हीं में से एक ऑरेंज गेट से मरीन ड्राइव जाने वाला रास्ता भी है। ऐसे में सरकार इस रास्ते पर सफर करने वाले यात्रियों को जल्द बड़ी राहत देने की योजना बना रही है। सरकार ने ऑरेंज गेट से मरीन ड्राइव तक के लिए एक टनल बनाने का फैसला किया है, जिसके बनने के बाद लोगों को ट्रैफिक से बड़ी राहत मिलने वाली है। इस बात की जानकारी मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजनल डेवलपमेंट की ओर से दी गई है। एमएमआरडीए ने ये भी बताया है कि इस टनल के निर्माण के लिए 6,327 करोड़ का टेंडर जारी किया गया है। ये टनल कोस्टल रोड और ईस्टर्न फ्रीवे को जोड़ेगा, जिससे यहां जाना आसान हो जाएगा। एमएमआरडीए ने बताया कि ये टनल लगभग 3.5 किलोमीटर लंबा होगा, जो दक्षिण मुंबई के ट्रैफिक को ट्रांस हार्बर लिंक से जोड़ेगा। इससे नवी मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रास्ते की दूरी काफी कम हो जाएगी। गौरतलब है कि शाम के समय शहीद भगत सिंह रोड पर ट्रैफिक जाम में कार ड्राइवरों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उन्हें ईस्टर्न फ्रीवे पर आने में एक घंटे से ज्यादा का समय लग जाता है। इस मामले पर एमएमआरडीए के महानगर आयुक्त एसवीआर श्रीनिवास ने कहा कि टनल ऑरेंज गेट के ऑरेंज गेट से शुरू होगा और मरीन ड्राइव पर खत्म। इस परियोजना को लेकर एमएमआरडीए ने एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार की है और निर्माण चार साल में पूरा किया जाएगा। ये दो टनल होंगे, हर एक में दो लेन होंगी। इसका निर्माण मुख्य रूप से दक्षिण मुंबई और मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक से जोड़ने के लिए किया जा रहा है। इसके लिए एमएमआरडीए को मुंबई पोर्ट अथॉरिटी की जमीन के एक हिस्से की भी जरूरत होगी, जिसके लिए तैयारियां शुरू हो गई है। Bureau report, metro Mumbai.